नमस्कार, KTN News में आपका स्वागत है और लूट की घटना इस बात की तस्दीक कर रहे हैं ताजा मामला कटिहार के सिमापूर उपिथाना छेत्र का है जहां प्रादियों ने मकई बेश कर आ रहे किसान को गोली मार कर हत्या कर दी मृत की पाचान पीकुव उर्फ पीकेस यादव के रूप में हुई है मिर्तक के परिजन की माने तो वर्चस और आपसी विवाद में इस हत्यकार्ण को अंजाम दिया गया है फिलाल इस बामले में कटिहार पुलिस ने तीन नामजद के खिलाब प्रात्मी की दर्ज की है फिलाल इस ने शर्ब को पोस्ट मार्टम करवा कर परिजनों को सौप दिया है और आगे की करवाई में जुट गई है माना चान को इनका घर है क्या नाम है इनका नाम है आपको पिक्कु जादव क्या करते किया था द्रेवरी करता था गोली लगा है गोली लगा सेमापुर से मखे खाली करके आ रहा था तब दस बजी रात मारा है घटना है आपको ठिक ठिकी प्राचोप का है लड़का का नाम है पिकेश कुमार जादव गटना यह मखे बेचने के लिए सेमापुर गया था वह ही उनके पडिजन का रोड़ो कर बुरा हाल है वही उनके पत्नी ने मीडिया से मुखातिब होकर कहा कि मेरे पती तो चले गए अब हमारा गुजर वशर कैसे होगा एक वही थे जो कमाते थे तीन हमारे छोटे छोटे नन्ने बच्चे हैं उनका भरन पोशन कैसे करेंगे पत्नी परसासन से मुखावजे की मांग कर रही है क्या हुआ था रात में क्या हुआ था? कहां कोन जगा पर? सिमापुर किस ली गए थे? एक गुली? दो गुली आप लोग को जनकारी कितने बजे मिला? आथ वे नो बजे रात मैं उनकापूर किस ली गए थे? मेका घली करते हैं, मेका घली करें रिटान कर दाएं अपईसा भी ता पास नहीं है? कि अपहले से भी बाद भी था किसी से? अन्या भी बाद रहेगा, मुख्या जी काम करता था, खाता था वह पैसा दढ़ करता है, जो काम ता था उसके पास में पैसा भी था? कि अपका नाम था अपका नाम कितने बच्चे हैं लड़का लड़की कितना है तीन अभी क्या चाह रहे हैं आप लोग आपका गुजर बसर कईसे होगा अपने बते वे किसा गुजर चलते हैं कि अपका रहे हैं आत्यों कि अपका बचाए तो प्ड़की कि अपका थोगराई चलते ते बचाहए ह। इन ऐएफ होगा थे स्युप कान्याथा ह।